प्रधानमंत्री Narendra Modi और भारत के खिलाफ टिप्पणियों पर कड़ी प्रतिक्रिया का सामना करने के बाद मालदीव सरकार अब बैकफुट पर है। मालदीव की अर्थव्यवस्था काफी हद तक पर्यटन पर निर्भर करती है और सोशल मीडिया पर मालदीव के बहिष्कार के आह्वान के बाद सरकार अब स्थिति को संभालने की कोशिश कर रही है। सरकार ने ये कहते हुए टिप्पणियों से खुद को अलग कर लिया कि वे व्यक्तिगत टिप्पणियां थी, सरकार या राष्ट्र के ऐसे विचारों का समर्थन नहीं करते। इसके बाद मालदीव सरकार ने युवा अधिकारिता मंत्रालय से संबंधित तीन मंत्रियों Malsha Shareef, Mariyam Shiuna और Mahzoom Majid को निलंबित कर दिया है। इस बीच भारत में मालदीव टूर को लेकर दोगुनी गिरावट जारी है। इस टिप्पणी पर कड़ी नाराजगी जताते हुए भारत के विदेश मंत्रालय ने मालदीव के उच्चायुक्त को तलब किया है और साथ ही आपको बता दें कि आज मालदीव के उच्चायुक्त को सुबह तलब किया गया था, लेकिन अब मालदीव की तरफ से भारत के उच्चायुक्त को भी तलब किया गया है।
Firstly, it is absolutely critical that the government of Maldives distance itself from the comments by the minister. Um, I know that the government has um, suspended the ministers, but I think it is um, important that the government of Maldives issue a formal apology to the Indian people. Um, the, the remarks by the minister are simply just shameful, they're racist, they're spiteful, and intolerable.
And I think this is a very sad incident, um, which should not, not happen actually, because uh, when you are in a elected uh, position, uh, you should not engage as an activist. So you have to be more responsible. And also uh, these de- <clears throat> degrading remarks towards um, the global leader, Prime Minister Modi, and as well as uh, racist comments against uh, Indian citizens is not acceptable. So we built our tourism on the basis of uh, tolerance and harmony and friendship and hospitality. So this is this is not acceptable at, at any level.
प्रधानमंत्री Narendra Modi के खिलाफ अभद्र टिप्पणी करने के मामले में मालदीव के तीन सांसदों को, मंत्रियों को बर्खास्त कर दिया गया था। उसके बाद में विदेश मंत्रालय भारत सरकार की तरफ से जो उच्चायुक्त हैं साहिब इब्राहिम साहिब मालदीव के दिल्ली में, उनको तलब किया गया था। सुबह नौ बजे वो आए थे विदेश मंत्रालय में आकर उन्होंने अपनी बात रखी है। एक दिन पहले भारत सरकार की तरफ, विदेश मंत्रालय की तरफ से डिस्प्ले नोटिस जारी किया गया था, जिस तरीके से प्रधानमंत्री के खिलाफ वहां के मंत्रियों ने बयानबाजी की थी। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने चार जनवरी को lakshadweep की अपनी कुछ तस्वीरें सोशल मीडिया पर डाली थी और उसके बाद में मालदीव के जो तमाम ministers हैं उनके आपत्तिजनक बयान प्रधानमंत्री Narendra Modi के खिलाफ आए थे। उसके बाद में विदेश मंत्रालय भारत सरकार की तरफ से नोटिस जारी किया गया और आज सम्मन जारी किया गया था इब्राहिम साहिब को, जो कि सुबह नौ बजे किया गया था। वो आए यहाँ पर, उन्होंने अपनी बात रखी। अब देखने वाली बात यह है कि आने वाले दिनों में भारत सरकार विदेश मंत्रालय की तरफ से और क्या कुछ कार्रवाई की जा सकती है या क्या और भी कोई नोटिस जारी किया जा सकता है या नहीं।
वहीं बायकॉट मालदीव।